मेरे चैनल बर आपका स्वागत है शुरू करते हैं अपनी आज की रेसिपी तो यह देखिए मैंने यहाँ पर बारिक कटी हुई एक बोल गोबी ली है पत्ता गोबी बोलते हैं इसे कि अब हमें इसमें डाल देना है आधा जमच नमक मैंने पहले से गोबी को एक बार वाश कर दिया है अब हम नमक मिला रहे हैं इसमें आधा जमच और फींसे 5 मिनिट के लिए रख देते हैं डख करके तो थोड़ा सा इसमें से पानी भी निकल जाएगा और थोड़ी यह सौफ तो यह देखिए, पांच मिनिट के बाद में काफी पानी चूट रहा है इसमें से, वो एकसेस पानी हमें इसमें से निकाल देना है, तो इस तरह से हमें से स्क्वीज करना है, और पानी निकाल करके गोवी दूसरे बरतन में ले लेनी है, काफी सॉफ्ट भी हो जाती है इस तर अब हम इसमें डालते हैं अपने दूसरे मसाले सबसे पहले डाले चावल काटा और चमच बेशन अब हम डाल देंगे कटिवी हरी में रैड चिली फ्लेक्स काले तिल पारड लिया है मैंने अब सॉफ भी ले सकते हैं जीरा पाउडर लिया है फिंग ली है थोड़ी सी हलदी लिये कलर के लिए कि थोड़ी से सफेद तिल लिए अगर आपको पसंद देतो आप डालिये और आगा चमच से थोड़ा कम नमक लिया है दो चमच आइल लिया पहले इसे मिक्स करेंगे और फिर थोड़ा पानी डालना है यह देखि इस तरह का हो जाएगा तब हम रख देंगे 5 मिनित के लिए तो 5 मिनित में थोड़ा सॉफ्ट हो जाता है अब हम इसमें डाल देंगे टमाटर और यह देखिए थोड़ा शेप बना के ओईल वाले हातों से फिर हम गरम ओईल में डालते जाएंगे और बनाते जाएंगे लो टू मीडिया फ्लेम पर हमें इने फ्राय करना है तो इस दीखिए काफी अच्छे कटले ट्वड़े बनके तयार हुए हैं गोबी के बहुत ही जादा अच्छे बने जो सिंपल हम बेशन के बड़े बनाते हैं उससे तो जादा बहुत ही जादा टेस्टी लग रहे हैं यह बाहर से क्रिस्पी है और अंदर से एकदम सॉफ्ट है यह देखिए कलर भी काफी अच्छा आया है थैंक्स वार वाचिंग एक बर आप जरूर ट्राइ कीजिए हाई रेसिपी बहुत ही जादा टेस्टी बनी हैं आप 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 आप